अब इजराइल की दरिंदगी इस तरीके से बढ़ चुकी है, इस हद तक बढ़ चुकी है कि वो महिलाओं को उसके घर से अगवा करके लेके जा रहा है और महिलाओं को निशाना बना रहा है। अब इस पूरी वीडियो को आप विस्तार से सुनिएगा, मैं आपको संक्षेप में बताऊंगी। नमस्कार, मैं नूरजहां और आप देख रहे हैं JANHIT AWAZ. फिलिस्तीन और इजराइल का बीते दिनों से जो युद्ध चल रहा था उसको लगभग तीन महीने से ज़्यादा हो चुके हैं। 2023 से चल रहा ये युद्ध अब 2024 आ चुका है और लगभग तीन महीने से ज़्यादा हो चुके हैं इस युद्ध को। और अब इजराइल की दरिंदगी इस तरीके से बढ़ चुकी इस तरीके से बढ़ चुकी है कि वो फिलिस्तीन के घर में घुसकर महिलाओं को अगवा कर रहा है और महिलाओं को निशाना बना रहा है। जिस तरीके से लगातार ये युद्ध चल रहा है, युद्ध थमने को ही नहीं आ रहा है और अब अब तो हद तब हो गई है कि अब महिलाओं को निशाना बनाया जा रहा है। जब लोग हारने लगते हैं तो महिलाओं को निशाना बनाने लगते हैं। हम आपको चीज़ें तो बता ही रहे थे शुरुआत से ही कि महिलाएं तो निशाना बन ही रही हैं, बच्चे भी निशाना बन ही रहे हैं, लेकिन अब जिस तरीके से महिलाओं को उसके घर में घुस के अगवा करा जा रहा है, महिलाओं के घर में घुस जाते हैं इजरायली सैनिक और अगवा करके ले जाते हैं और उन और यहाँ तक कि उनको मार दिया जाता है। लगभग जो महिलाओं की संख्या है वो सत्तर से पिछहत्तर प्रतिशत हो चुकी है। इतनी महिलाएं मारी जा रही है, इस युद्ध में विराम लगने को ही नहीं आ रहा है। जो इजरायली सैनिक हैं वो महिलाओं के घर में घुस जाते हैं, उथल पुथल मचाते हैं और उसके बाद महिलाओं को अगवा करके ले जाते हैं और फिर उसके बाद उनको मार देते हैं। इजराइल के एयर स्ट्राइक में लेबनान बॉर्डर पर साले अल अरोड़ी जो डिप्टी कमांडर थे हमास के, उन्हें मार गिराया और इसके बाद हजबुल्लाह हजबुल्लाह हमास बदले की आग में जल रहे हैं कि जो उनके डिप्टी कमांडर थे साले अल अरोड़ी, उन तक को मार दिया गया। जो इजराइल ने एक बड़ा अटैक किया था, साले अल अरोड़ी के घर में छापा मारा। पहले वो साले अल अरोड़ी जो डिप्टी कमांडर थे हमास के, उनके घर में छापा मारा। उनके घर में छापा मारने के बाद उनके घर में जो महिलाएं थी उनको अगवा करा, उनको अगवा करके ले गए। और अब जिस तरीके से महिलाओं को ये निशाना बना रहे हैं, क्योंकि जो इजराइल की दरिंदगी है वो बढ़ती ही चली जा रही है। इजराइल को अब दिख रहा है कि वो हारता हुआ नजर आ रहा है, तो इस तरीके से महिलाओं को निशाना बना रहा है कि फिलिस्तीन में इस तरीके से इस तरीके से महिलाओं को अगवा कर रहा है कि फिलिस्तीन के जो लोग हैं वो डर जाएं और ये युद्ध ये हाँ जो फिलिस्तीन के जो लोग हैं वो डर जाएं और हार मान लें और ये युद्ध को आगे ना बढ़ाया जाए। पर लेकिन अब तक ये जो चीज़ें हैं चलती रहेंगी, मतलब महिलाओं को अब निशाना बनाया जा रहा है। स्टार्टिंग से ही हम आपको बता रहे थे कि महिलाएं तो निशाना बनी रही है, लेकिन अब सत्तर पिछहत्तर फीसदी महिलाएं अब इसका निशाना बन चुकी हैं। इस तरीके से अगवा करना महिलाओं महिलाओं को निशाना बना रहा है, ये चीज़ें बहुत ही गलत नज़र आ रही हैं। लेकिन नेतन्याहू जो उनकी दरिंदगी साफ दिखाई दे रही है कि वो युद्ध को नहीं रुकने देंगे। उसके बाद अब चीज़ें जो नज़र आ रही है कि अगर जो इजराइल जो है, जो तमाम चीज़ें, जो खबरें दिखाता है वो गलत दिखाता है, लेकिन अगर सोशल मीडिया ना होता तो हम आपको ये खबर बता ही नहीं पाते कि इजराइल किस तरीके से लोगों को बहकावे में रख रहा है और तमाम चीज़ें सामने नज़र न, नज़र नहीं आ पा रही हैं। लेकिन अगर सोशल मीडिया नहीं होता तो हम आपको ये खबर बता ही नहीं पाते, हम आप तक ये खबर पहुंचा ही नहीं पाते। इजराइल को भी तभी पता चलता है जब गाज़ा में कुछ चल रहा है। सोशल मीडिया पर लगातार लोग फ़िलिस्तीन के समर्थन में चीज़ें लिख रहे हैं और फ़िलिस्तीन का साथ दे रहे हैं, लेकिन इजराइल का साथ नहीं दिया जा रहा है और इजराइल को कहा जा रहा है कि जो इजराइल की दरिंदगी बढ़ती चली जा रही है, लेकिन तमाम लोग फ़िलिस्तीन का साथ दे रहे हैं और ट्वीट कर रहे हैं। हम आपको ट्वीट पढ़ के सुना देते हैं। फिरदौस फिजा इस पर लिखती हैं कि जालिम इजराइल सोल्जर बोल रहा है कि गाज़ा में सिर्फ जानवर ही जिंदा बचे हैं। सुनिए, these are the only uninvolved civilians in Gaza, we are taking care of them, come here Fatima, लानत है इसराइल पर। उन्होंने एक वीडियो के साथ ये ट्वीट करा है किस तरीके से वो बोल रही हैं कि जी कि सोल्जर बोल रहे हैं गाज़ा में सिर्फ जानवर ही जिंदा बचे हैं। मतलब इस तरीके से तमाम चीज़ें बोलना और एक वीडियो भी जारी करी उन्होंने। हम वीडियो तो आपको नहीं दिखा सकते, लेकिन ट्वीट पढ़ के हमने आपको बता दिया है। और भी लोग इसे प्रतिक्रियाएं दे रहे हैं। सलाम टीवी लिखता है, साउथ अफ्रीका ने इसराइल को साइलेंट किलर बताया, अकेला पड़ा इसराइल। उसके बाद मोहम्मद तनवीर इस पर लिखते हैं कि breakingnews, इसराइल मीडिया के खबरों में, खबरों के मुताबिक लेबनान ने इसराइल के उत्तरी कमांड बेस पर कई मिसाइल दागे हैं। इसराइल द्वारा लेबनान में जो बमबारी की गई थी वह ड्रोन हमले के बाद लेबनान ने साफ शब्दों में कह दिया था इसराइल को बख्शा नहीं जाएगा। कि इसराइल जिस तरीके से बमबारी कर रहा है उसके बाद उसके बाद लेबनान ने साफ शब्दों में कह दिया था कि इसराइल को बख्शा नहीं जाएगा, इसराइल का खात्मा अब ज़रूरी है क्योंकि इसराइल अब रुकने को ही नहीं आ रहा है और लोगों पे अटैक लगातार करता ही चला जा रहा है कि नेतन्याहू की जो नेतन्याहू की जो सोच है वो इस तरीके इस कदर बढ़ चुकी है कि वह अब हमास को ख़त्म करके ही रहेगा, फ़िलिस्तीनों फ़िलिस्तीनियों को बर्बाद करके ही रहेगा। इस तरीके से वो चीज़ें कर रहा है, महिलाओं को अगवा कर रहा है। इसमें मोहम्मद तनवीर लिखते हैं, फ़िलिस्तीन महि, फ़िलिस्तीनी महिलाएं और बच्चे इजरायली बमबारी से बचने के लिए कभी इस बिल्डिंग कभी इस बिल्डिंग तो कभी उस बिल्डिंग में छिप रहे हैं। गाज़ा में हालात दिन ब दिन खराब होते जा रहे हैं। आतंकी इसराइल ने फिर से गाज़ा पर बमबारी तेज़ कर दी है। कि मतलब अब महिलाओं को जिस तरीके से अगवा करा जा रहा है, महिलाएं अब छुप रही हैं कभी उस बिल्डिंग तो इस बिल्डिंग, क्योंकि जो फ़िलिस्तीन क्योंकि जो इजराइल है उसकी जो बमबारी है वो लगातार बढ़ती ही चली जा रही है। जो फ़िलिस्तीनी है वो अब अपनी आज़ादी के लिए लड़ रहे हैं। वो चाहते थे गुलामी या आज़ादी, तो उन्होंने आज़ादी को चुना है कि हम लड़ेंगे जब तक हमें आज़ादी नहीं मिल जाती है। और आपको ये भी बता दें कि डेढ़ सौ से ज़्यादा समर्थन में देश आ चुके हैं फ़िलिस्तीन के, डेढ़ सौ से ज़्यादा देश उसे समर्थन दे रहे हैं कि हम फ़िलिस्तीन के साथ हैं। और साथ ही साथ आपको ये भी बता दें कि साउथ अफ्रीका भी फ़िलिस्तीन का साथ दे रहा है और साथ ही साथ रूस, CHINA और नॉर्थ कोरिया हमास के समर्थन में आ गए हैं। ये भारत के लिए बेहद ही चेतावनी कही जा सकती है कि रूस और CHINA एक साथ आ चुके हैं, क्योंकि RUSSIA का जो कनेक्शन था भारत के साथ बहुत बहुत अच्छा था, लेकिन इस तरीके से RUSSIA और CHINA को एक साथ आना ये भारत के लिए काफ़ी भारी पड़ सकता है, क्योंकि RUSSIA और CHINA एक साथ आ चुके हैं और हमास का समर्थन कर रहे हैं। और जिस तरीके से तमाम चीज़ें चल रही हैं कि युद्ध रुकने को ही नहीं आ रहा है और इस तरीके से फ़िलिस्तीनियों पे वार करना, दरिंदगी दिखाना कब तक चलता रहेगा, इस पर आपकी क्या राय है हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। धन्यवाद।